Hello students, welcome to channel Sab kuch know. आज आप लोग पढ़ेंगे class 7 math का Exercise 7 का ई। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने सेवन का डी पूरा कंप्लीट देखा था, तो इस वाले वीडियो में आप लोग सेवन ई क्वेश्चन और उसके लिए कुछ इंट्रोडक्शन, कुछ फार्मूला को देखेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और ध्यान से एक एक बात को समझिए और फार्मूला को भी समझिए, ताकि क्वेश्चन को सॉल्व करना आप लोगों के लिए काफ़ी आसान हो जाए। तो हम लोग देखते हैं इसमें, तो इसमें सबसे पहला फार्मूला जो देखेंगे आप लोग, ब्याज निकालने का फार्मूला, जो कि आप लोग पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं, साधारण ब्याज निकालने का फार्मूला। तो देखिए, साधारण ब्याज होता है, इसका फार्मूला लिखेंगे, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। ये फार्मूला होगा साधारण ब्याज, या इसी को केवल ब्याज कह सकते हैं। तो इसका फार्मूला मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ होगा। मूलधन किसको कहेंगे? जो कोई, जब कोई किसी बैंक से या कहीं से भी लोन या उधार लेता है, तो जो जितना पैसा उधार कोई लेगा किसी से या लोन लेगा बैंक से, उसी मूल वाले पैसे को मूलधन कहते हैं। दर परसेंट में दिया होता है, जैसे कहा जाता है पाँच परसेंट दस परसेंट ब्याज मिलेगा, तो वही जो परसेंट वाला होता है दर होता है। समय, समय एक साल, दो साल, तीन साल जितने के लिए दिया रहेगा वही समय होता है, और सौ से उसमें भाग करेंगे तो हमारा निकलता है साधारण ब्याज। समय हमेशा वार्षिक में फार्मूला में रखेंगे, मतलब एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, इसी तरह का पहले फार्मूला को बनाएंगे, उसके बाद ही रखेंगे, तब ये फार्मूला का यूज करेंगे और साधारण ब्याज निकालेंगे। कभी-कभी पूछता है मिश्र धन, तो देखिए मिश्र धन निकालने का फार्मूला क्या होता है, मिश्र धन बराबर होता है मूलधन प्लस ब्याज। अब मिश्र धन क्या है इसको समझेंगे आप लोग। जैसे मान लीजिए कोई पैसा आप लोगों ने उधार लिया या बैंक से लोन लिया, तो जो मूल पैसा होगा उसको तो मूलधन कहेंगे, लेकिन उसमें कुछ ब्याज भी जुड़ जाता है। बैंक में ही आप लोग पैसा जमा करेंगे तो कुछ ब्याज मिलता है। तो मूलधन जो हमारा होगा और जो ब्याज होगा, जैसे आप लोगों ने किसी से उधार लिया मान लीजिए एक हजार रुपया, उसको एक साल बाद लौटाएंगे तो कुछ ब्याज देंगे, तो वही जो मूल पैसा होगा और प्लस ब्याज होगा, दोनों को जोड़ के कहते हैं मिश्र धन। तो ये याद रखेंगे आप लोग फार्मूला को शॉर्ट में।
याद रखेंगे, क्वेश्चन सॉल्व करने में इतना बड़ा नहीं लिखेंगे तो शॉर्ट में कैसे लिखेंगे देखिए, इसी फार्मूला को लिखेंगे। साधारण ब्याज को कहते हैं एस आई, ऐसे लिखेंगे। साधारण ब्याज को शॉर्टकट में एस आई, एस का मतलब सिंपल, आई का मतलब इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट मतलब साधारण ब्याज। मूलधन को हम लोग लिखते हैं पी से, मूलधन को पी गुणे दर का हम लोग आर लिखेंगे और गुणे समय के लिए एन लिखेंगे और बटे सौ। तो देखिए इस तरह से फार्मूला आसानी के लिए ऐसे लिखेंगे। मूलधन का मतलब पी, पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल मतलब मूलधन, दर आर का मतलब रेट, रेट मतलब दर, समय के लिए एन लगाते हैं और सौ बटे में लिखेंगे। इसी तरह से मिश्रधन को हम लोग लिखते हैं शॉर्ट में ए, ए बराबर यहाँ मूलधन के लिए पी और प्लस ब्याज, ब्याज के लिए एस आई। तो इस तरह फार्मूले को हम लोग इतना हिंदी में बड़ा में नहीं लिख के शॉर्ट में इसका और इसका प्रयोग हम लोग करेंगे, तो इसको आप लोग याद रखेंगे। तो इन्हीं दोनों फार्मूला का यूज करना है और उसके बाद से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। साधारण ब्याज और मिश्रधन पूछेगा उसके लिए, और कभी-कभी बट्टा वाला क्वेश्चन पूछेगा, आप लोगों के एक्सरसाइज में दिया होगा बट्टे के लिए। बट्टा किसको कहते हैं, आएगा बट्टा, तो बट्टा का मतलब आप लोग समझेंगे छूट, बट्टा का मतलब समझेंगे छूट। जैसे मान लीजिए आप लोग कोई सामान खरीदने जाते हैं तो उस पर जितना मूल्य लिखा रहता है उसमें छूट भी दिया रहता है, दुकानदार कुछ छूट भी करते हैं, तो उसी छूट को बट्टा कहते हैं। और जो उसका ओरिजिनल मूल्य होगा, मूल्य जो उसको कहते हैं अंकित मूल्य। एक और इसमें पूछेगा विक्रय मूल्य पूछेगा, तो इसका फार्मूला आप लोग याद रखेंगे। विक्रय मूल्य के लिए विक्रय मूल्य का फार्मूला यहां होगा अंकित मूल्य माइनस बट्टा, बट्टा मतलब छूट। तो ये फार्मूला आप लोग याद रखेंगे विक्रय मूल्य के लिए।
अंकित मूल्य माइनस बट्टा। और याद रखेंगे हमेशा जो बट्टा जो छूट होगा वो अंकित मूल्य पर ही लगता है। तो ये फार्मूला लिखने के बाद से अब आप लोग Exercise 7 का ई देखेंगे। तो देखते हैं हम लोग। तो देखिए सेवन ई का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है। एक वस्तु का अंकित मूल्य रुपया 500 है, वह 10% बट्टे पर बेची गई, वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए हमने बताया था आप लोगों को विक्रय मूल्य निकालने का फार्मूला क्या होता है, अंकित मूल्य में से बट्टा निकालेंगे, छूट निकाल लेंगे, और जो बट्टा होगा जो छूट होगा वो हमेशा अंकित मूल्य पर ही लागू होता है। ये भी हमने बताया। अंकित मूल्य क्या होता है, अंकित मूल्य जो वस्तु पर मूल्य छपा हुआ होता है वही उसका अंकित मूल्य होता है। और छूट क्या होगा, उस अंकित मूल्य में से जब छूट को घटा देंगे कुछ छूट, जैसे मान लीजिए कोई सामान 20 रुपए का है तो वही उसका अंकित मूल्य है, और 20 में से मान लीजिए 5 रुपया छूट हो गया तो छूट को बट्टा कहते हैं, और जो 15 रुपया बचा वही क्या होगा, विक्रय मूल्य होगा, जितने में उसको बेच दिया जाता है। तो अंकित मूल्य हमेशा जो छपा होगा उसमें छूट भी शामिल होता है, वही अंकित मूल्य है, अंकित मूल्य पर ही छूट मिलता है। तो हम लोग देखते हैं विक्रय मूल्य पूछा तो पहले हम लोग क्वेश्चन को लिखेंगे, लिखेंगे क्वेश्चन में से अंकित मूल्य बराबर, अंकित मूल्य बराबर यहाँ दिया है 500 रुपया, बट्टा दिया है, देखिए क्वेश्चन में बट्टा दिया है 10%, तो किसका 10% होता है ये बट्टा, अंकित मूल्य का 10%, मतलब 500 का लिखेंगे, 500 का 10% जो छूट होगा उस किस पर मिलता है, किसी सामान का दाम मान लीजिए है 500 रुपया, उस पर 500 छपा हुआ है, तो उसमें दुकानदार क्या किया, कुछ छूट किया है, कितना छूट, 10% का छूट किया है 500 में से। तो वही छूट हम लोग पहले क्या करेंगे, देखेंगे कितने का छूट है। तो 500 का 10% जब करेंगे तो इसको सॉल्व कर लेंगे पहले, 500 गुणे का, का मतलब गुणा 10 गुणे परसेंट के जगह पर हमने बताया था एक बट्टे सौ लिखेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल करेंगे, पाँच दस और एक का गुणा करेंगे तो 50 होगा रुपया। हमको देखिए बट्टा मिल गया, जो छूट मिला वो कितना मिला, 10% का मतलब 50 रुपया। तो 500 में से 50 रुपया का छूट मिला, तो उसका विक्रय मूल्य पूछा, फार्मूला हम लोग लगा लेंगे, लिखेंगे विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा। तो विक्रय मूल्य बराबर देखिए अंकित मूल्य दिया है 500, तो 500 लिखेंगे और माइनस बट्टा दिया है 50 रुपया, 50 रुपया छूट है घटा लेंगे तो 450 रुपया हो गया इसका विक्रय मूल्य। अंकित मूल्य क्या है, जो वस्तु पर सामान का रेट छपा होगा वही अंकित मूल्य, उसमें से 50 छूट हो गया, जितना बचा वही बेचने वाला पैसा हो गया 450 रुपया, वही विक्रय मूल्य, यही आंसर होगा। अब हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। हम लोग सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। दिया है एक घड़ी का अंकित मूल्य रुपया 400 व 25% बट्टे पर बेची गई, घड़ी का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ भी वही क्वेश्चन दिया है। हम लोग सबसे पहले अंकित मूल्य लिख लेंगे। अंकित मूल्य बराबर 400 रुपया दिया है, बट्टा 25% है, हम लोग पहले बट्टा निकाल लेंगे। बट्टा हमेशा अंकित मूल्य पर लागू होता है, तो 400 का 25% करेंगे जब, तो सॉल्व कर लेंगे इसको, 400 गुणे 25 गुणे एक बटे सौ, दो जीरो दो जीरो कैंसिल करेंगे, 25 का 4 में गुणा करेंगे तो 100 रुपया हो जाएगा ये बट्टा। अंकित मूल्य 400, बट्टा देखिए 100 है, हमको विक्रय मूल्य बताना है तो हम लोग फार्मूला लगाएंगे। अंकित मूल्य देखिए दिया है 400, तो हम लोग 400 माइनस करेंगे बट्टा 100 घटाएंगे तो 300 रुपया, यही आंसर हो जाएगा। हम लोग अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सेकेंड था, अब हम लोग थर्ड नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन दिया है, एक सिलाई मशीन का अंकित मूल्य रुपया 830 है, यह दुकानदार ग्राहकों को 20% का बट्टा देता है तो मशीन का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो यहाँ भी हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए लिखेंगे अंकित मूल्य बराबर 830 रुपया, बट्टा देखिए है 20% है, तो बट्टा हमेशा अंकित मूल्य पर लागू होता है, तो 830 का बीस परसेंट हम लोग निकाल लेंगे तो 830 गुणे बीस गुणे एक बटे सौ करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तिरासी का दो में गुणा कर लेंगे तो एक सौ छियासठ रुपया इतना बट्टा हो गया। अब हम लोग विक्रय मूल्य निकालेंगे, लिखेंगे विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा। अंकित मूल्य देखिए 830 रुपया दिया है, यहाँ रखेंगे माइनस बट्टा एक सौ छियासठ। तो अब इसको हम लोग घटा लेंगे इसमें से, तो छह सौ चौसठ रुपए यही आंसर हो जाएंगे। तो अब हम लोग अगला क्वेश्चन देखिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन दिया, एक पुस्तक का अंकित मूल्य रुपया पचहत्तर है और दुकानदार उसे रुपया साठ में बेचता है, वह कितने प्रतिशत की छूट प्रदान करता है। ये क्वेश्चन देखिए, अब इसमें परसेंट पूछा है, इसमें विक्रय मूल्य नहीं पूछा है, इसमें परसेंट पूछा है। और क्वेश्चन में देखिए अंकित मूल्य इतना दिया है और दुकानदार उसे साठ रुपए में बेचता है। साठ रुपए में बेचने का मतलब ये विक्रय मूल्य दे दिया है और छूट उसका परसेंट में पूछा है। तो हम लोग पहले छूट निकालेंगे, कितने का छूट है। पहले क्वेश्चन को लिखेंगे, अंकित मूल्य लिखेंगे, अंकित मूल्य बराबर पचहत्तर रुपए, साठ में बेचता है, बेचने का मतलब विक्रय मूल्य दे दिया है, विक्रय मूल्य बराबर दे दिया है साठ रुपए। तो छूट का परसेंट पूछा है, पहले हम लोग छूट निकालेंगे, कितने का छूट हुआ, बट्टा हम लोग निकालेंगे। बट्टा निकालने के लिए देखिए क्या करेंगे, कुल अंकित मूल्य में से अगर विक्रय मूल्य हम लोग घटा लेंगे, लिखेंगे अंकित मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। अंकित मूल्य देखिए पचहत्तर है और उसमें से विक्रय मूल्य साठ पर बेच रहा है, तो बट्टा कितने का होगा, साठ को घटा लेंगे तो पंद्रह रुपए का देखिए छूट मिल रहा है, पंद्रह रुपया बट्टा मिल रहा है। अब हम लोग परसेंट यहां से निकाल सकते हैं, बट्टा का कितने परसेंट हुआ। तो देखिए हम लोग अब यहां से बट्टा का जो परसेंट पूछा है निकालेंगे, परसेंट बट्टा प्रतिशत या वही छूट प्रतिशत होगा, छूट का प्रतिशत पूछा है तो बट्टा का प्रतिशत हम लोग निकालेंगे। तो बट्टा देखिए आया है पंद्रह, और बट्टा किस पर लागू होता है? अंकित मूल्य पर। तो पंद्रह किसमें से? पचहत्तर में से। तो पंद्रह बटे पचहत्तर और गुणे कर देंगे कितना? सौ, और सौ ऊपर नीचे दोनों से गुणा। हमने शुरू में बताया था जब चैप्टर हमने शुरू किया था ये, तो हमने बताया था आप लोगों को लाभ हानि में क्या होता है। जैसे मान लीजिए आप लोगों ने पंद्रह नंबर पाया बीस में से, तो परसेंट निकालते हैं तो कैसे लिखते हैं? पंद्रह बटे बीस। उसी तरह से पंद्रह बटे पचहत्तर, पचहत्तर में से पंद्रह छूट है तो पंद्रह बटे पचहत्तर। और हमने बताया था केवल सौ से गुणा नहीं, सौ से ऊपर नीचे दोनों में गुणा करते हैं तो मान नहीं बदलता है। तो उस तरह से हम लोग यहां से करेंगे और परसेंट निकालेंगे। अब देखिए क्या करेंगे, पंद्रह से ये पचहत्तर को हम लोग काट सकते हैं पांच बार में, और पांच से इस सौ को काट सकते हैं बीस बार में। तो ऊपर देखिए क्या बचा है, बीस, बीस और एक बटे सौ, एक बटे सौ का मतलब परसेंट, तो बीस परसेंट हमारा ये आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। अब बाकी के बचे हुए क्वेश्चन आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।